Nilu's kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बिल्कुल अनोखा, टेस्टी और मज़ेदार नाश्ता लेकर आई हूँ। सर्दियों का मौसम है तो इस तरीके का नाश्ता आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। इस पराठे को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है दो कप मैदा। यहाँ पर हम मैदे का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन आप गेहूँ का आटे का इस्तेमाल करना चाहें तो भी कर सकते हैं। इसमें डालेंगे आधा कप गेहूँ का आटा। अब डालेंगे दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। साथ ही डालेंगे नमक हमारे स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पर वन टीस्पून के करीब डाला है। और डालेंगे बेकिंग पाउडर। यहाँ पर मैंने बेकिंग पाउडर वन एट टीस्पून के करीब लिया है। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और जैसे ये मिक्स हो जाएगा तब हमें इसमें हल्का गुनगुना पानी डालकर इसका आटा लगाना है। जी हाँ, इसे हमारा जो आटा है वो काफ़ी लचीला और बहुत ही सॉफ्ट और अच्छा बनेगा, जिसके लिए हमारा जो पराठा है वो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो ये देखिए, हमने इसका आटा लगा लिया है। अब हम इस पर रखेंगे हल्का गीला कपड़ा और इसे ढक कर लगभग 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तब तक हम स्टफिंग देख लेते हैं। तो यहाँ मेरे पास है लहसुन की पत्तियाँ, जिसे हम गार्लिक लीव्स भी कहते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप प्याज की पत्ती भी ले सकते हैं। ग्रेटेड पनीर लिया है लगभग एक कप के करीब और थोड़ा सा लिया है हरा धनिया। अब हम देख लेते हैं आटे को। तो यहाँ लगभग 10 मिनट इसे हो चुके हैं और इसे हम थोड़ा सा और चिकना कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं आटा काफ़ी अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालकर हम इसे और मसल लेंगे ताकि ये चिकना हो जाए। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं आटे में कितना अच्छा लचक आई है, मतलब ये कितना लचीला बन चुका है। अब हमने इसे अच्छे तरीके से सेट कर लिया है, इसे चिकना कर लिया है। अब हम इसे ले लेते हैं वर्कटॉप पर और इसे अच्छे तरीके से रोल करके हम इसे तीन भागों में इसे काट लेंगे। मैं यहाँ पर बड़े-बड़े पराठे बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पर इसके तीन हिस्से किए हैं। अगर आप मीडियम या छोटे साइज़ के बना रहे हैं तो इसके चार या पाँच हिस्से भी कर सकते हैं। तो देखिए, हमने दो हिस्सों को रख दिया है साइड में और एक बड़े पेड़े को हम अब सेट कर रहे हैं ताकि हम इसकी एक बड़ी रोटी बेल पाएँ। तो इसके ऊपर लगा देंगे थोड़ा सा सूखा आटा और इसकी बड़ी रोटी बेलेंगे। इसकी बड़ी रोटी बेलेंगे तभी हमारे पराठे में काफ़ी अच्छे लेयर्स आएंगे।
तो ये देखिए हमने रोटी बेल ली है और इसके ऊपर हम लगाएँगे तेल। आप यहाँ पर घी या बटर भी लगा सकते हैं, लेकिन प्लीज़ लगाने में कंजूसी ना करें, थोड़ा अच्छे से लगाएँ। अब हम इसके ऊपर लगाएँगे, मीन्स डालेंगे लहसुन की पत्तियाँ, गार्लिक लीव्स को डाल देंगे थोड़ा सा। फिर डालेंगे हम ग्रेटेड पनीर। ग्रेटेड पनीर की जगह आप यहाँ पर प्रोसेस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन्हें चीज़ ज़्यादा पसंद है वो इसमें चीज़ भी डाल सकते हैं। पराठा बहुत ही अच्छा स्वादिष्ट बनेगा। फिर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और इसे थोड़ा सा स्पाइसी चटपटा बनाने के लिए डालेंगे चिली फ्लेक्स। आप हरी मिर्च भी बारीक काट कर डाल सकते हैं और इसे और टेस्टी बनाने के लिए डालेंगे चाट मसाला। लगभग आधा टीस्पून के करीब चाट मसाला इस पर स्प्रिंकल करेंगे। अब सेंटर पे एक कट लगाएँगे और इसे देखिए इस तरीके से फोल्ड करते जाएँगे। आप देख सकते हैं हम किस तरीके से फोल्ड कर रहे हैं और इसी तरीके से पूरे रोटी को कवर कर लेना है, मीन्स फोल्ड कर लेना है और इसका पेड़ा तैयार करना है। इस तरीके से आपको रोल करते जाना है और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल कोन की तरह हो चुका है और ऊपर की लेयर को पैक करके हमें इसे प्रेस कर लेना है और इसका पेड़ा तैयार करना है। इसी तरीके से हमें बाकी के पेड़े तैयार कर लेने हैं। अब हम इसे बेलेंगे। बेलने के लिए थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करके हमें इसे बेलना है और बहुत ही आसानी से आप इसे बेल पाएंगे। आप देख सकते हैं हमने इसे कितने अच्छे तरीके से और आसानी से बेल लिया है। अब मैं पैन में डाल दूंगी बटर। आप तेल या घी कुछ भी ले सकते हैं। बटर डालकर हम इसे अच्छे तरीके से पकने देंगे। जैसे ये पकते जाएगा ऊपर की ओर देखिए हल्का हल्का ये फूलता जाएगा और जैसे ये हल्का नीचे की ओर अच्छे से सिक जाए तब हम इसे पलट देंगे। और एक साइड के आ, मतलब दूसरी साइड भी अच्छे से ये सिके, इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा बटर और डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से करारा और क्रिस्पी होने तक हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। ये देखिए अब हम इसे भी पलट रहे हैं। आप देख सकते हैं कितना करारा, क्रिस्पी और मज़ेदार ये पराठा बन चुका है। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत सारे लेयर इसमें आते हैं। अब दूसरा पराठा मैं आपको बेक करके भी दिखाऊंगी। तो ये देखिए हमने पराठा ले लिया है। इसे बेकिंग ट्रे पर रख कर ऊपर से थोड़ा सा मेल्टेड बटर या घी या ऑयल कुछ भी लगाएं। ऊपर से थोड़ा सा हम सफ़ेद और काले तिल से इसे थोड़ा सा और गार्निश करेंगे और इसे 200 डिग्री पर लगभग सात से आठ मिनट के लिए बेक करेंगे। अगर आपके ओवन में दोनों साइड ही अच्छे तरीके से ब्राउन नहीं होता है तो एक साइड आप इसे तवे पर अच्छा गोल्डन कलर कर ले, मतलब अच्छे से एक साइड से सेक ले और फिर उसे ओवन में डाल दे ताकि ये ऊपर से अच्छा गोल्डन कलर आने तक बेक हो जाएगा। अब हमें इसके ऊपर लगाना है बटर और इसे गर्मा गर्म सर्व करना है। मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखाऊंगी ताकि आपको पता चले कि इसमें किस तरीके से लेयर बनते हैं और ये ऊपर से कितना क्रिस्पी और अंदर से कितने सॉफ्ट होते हैं। तो ये देखिए काफ़ी गर्म है, इसे हैंडल करने में परेशानी हो रही है, लेकिन मैं आपको फिर भी इसे खोलकर दिखा रही हूँ। तो ये देखिए ऊपर से क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ही अच्छे तरीके से इसके लेयर्स बन चुके हैं। आप इसे चटनी परा, चटनी, दही या केचप के साथ भी खा सकते हैं। अब जो दूसरा पराठा है जिसे हमने तवे पे या पैन में सेका है, उसे भी मैं थोड़ा सा क्रश करूँगी और इसे मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ। तो ये देखिए इसमें कितने अच्छे लेयर्स आ चुके हैं। ऊपर से बहुत ही क्रंची करारा है और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। बहुत ही स्वादिष्ट ये पराठे लगते हैं। इसे आप ज़रूर बनाकर देखिए और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।